Sony Entertainment channel पर क्राइम और सस्पेंस टीवी सीरीज CID देखना हर किसी को पसंद था। Serial के कलाकारों में से एक Dinesh Phadnis, जिन्होंने Inspector Fredricks उर्फ Freddy का किरदार निभाया था और अपने चुटकुलों और अभिनय से हमें हंसाया था, उनका 5 दिसंबर 2023 को आधी रात बारह बजकर आठ मिनट पर निधन हो गया। फडनिस का जन्म बिहार में हुआ था और अब वह मुंबई में रहकर काम कर रहे हैं। वह 1998 में शो की शुरुआत से लेकर 2018, 20 वर्षों में 1500 से अधिक एपिसोड प्रसारित होने तक शो का हिस्सा थे। CID के साथ फडनिस ने Aamir Khan अभिनीत सरफरोश और ऋतिक रोशन अभिनीत सुपर 30 में अभिनय किया। कुछ रिपोर्टों के मुताबिक दिनेश ने न सिर्फ CID Serial में एक्टिंग की थी, बल्कि CID के कई एपिसोड भी लिखे थे। आश्चर्यजनक। उनके निधन की खबर की पुष्टि उनके CID सह कलाकार दयानंद शेट्टी ने की है, जिन्होंने शो में लंबे ताकतवर इंस्पेक्टर दया की भूमिका निभाई थी। जब उनसे पूछा गया कि दिनेश को क्या हुआ था, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से उनका एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था, दया ने कहा कि ये एक अलग इलाज था और वह इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे। पत्रकारों ने 3 दिसंबर 2023 को दिनेश के दिल का दौरा पड़ने की खबर के बारे में पूछा तो दया ने हार्ट अटैक की खबर को खारिज कर दिया, लेकिन पुष्टि की कि यह लीवर की विफलता थी। इलाज के दौरान उनका स्वास्थ्य बिगड़ गया और कई अंग ने काम करना बंद कर दिया। कल रात उन्हें ventilator से हटा दिया गया।
CID show के लगभग सभी लोग दिनेश को सम्मान देने के लिए उनके घर पर मौजूद थे। अभिनेता का अंतिम संस्कार सुबह साढ़े दस बजे मुंबई में हुआ। दिनेश के परिवार में उनकी पत्नी नैना और तनु नाम की एक बेटी है।